दोस्तों, क्या हो अगर आप नगेट्स खा रहे हो और आपकी नगेट्स में से मुर्गी का सर निकल आए? और क्या आपने कभी पेप्सी के टिन से मेंढक निकलते हुए देखा है? प्लस क्या हो अगर केएफसी वाले आपको चूहा फ्राई करके खिला दें? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको लोगों के खाने से निकलने वाली ऐसी क्रीपी चीज़ों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्हें सुनकर आप सब शॉक हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, ब्रेड एक ऐसा फूड आइटम है जो हर घर में ही ब्रेकफास्ट के लिए यूज किया जाता है। इसे एक हेल्दी फूड समझा जाता है, लेकिन क्या आप बिलीव करेंगे कि ब्रेड के अंदर से मरा हुआ चूहा भी निकल सकता है? वेल, सुनने में तो ये बात फेक लगती है, लेकिन एक बार इंग्लैंड में रहने वाले एक शख्स ने ग्रोसरी से ब्रेड को बाय किया। जब इसने इसे खाने के लिए ओपन किया तो इसके ऊपर मरा हुआ चूहा लगा हुआ था। इससे भी इरिटेटिंग बात यह है कि ये चूहा बाकायदा इस ब्रेड के साथ बेक भी हो चुका था। जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि हर ब्रेड स्लाइस के साथ चूहे के पार्ट्स लगे हुए नजर आ रहे थे। वेल, ये सीन इतना इरिटेटिंग था कि इसे देखने के बाद तो शायद मैं भी नाश्ते में कभी ब्रेड खाना पसंद नहीं करूंगा। ये रियली अनबिलीवेबल है। दोस्तों, पेप्सी दुनिया की सबसे फेमस ड्रिंक्स में से एक है। लाखों लोग इसे डेली बेसिस पर पीते हैं। अगर पेप्सी के टिन की बात की जाए तो इसको खोलने के बाद अंदर से कोई नहीं देखता, बल्कि डायरेक्ट इसे पीना ही स्टार्ट कर देता है। लेकिन क्या हो अगर किसी पेप्सी के टिन के अंदर एक मरा हुआ फ्रॉग मौजूद हो? वेल, सुनने में तो ये बात इम्पॉसिबल लगती है, लेकिन फ्रैंक डिंगरी, जिसका ताल्लुक लंदन से था, इसके साथ कुछ ऐसा ही वाकया पेश आया था। एक दफा ये पेप्सी का टिन लेकर पी रहा था कि इससे पहले ही सिप में पेप्सी का टेस्ट काफी अनयूजुअल लगा। फ्रेड का कहना था कि वो पेप्सी स्लाइम की तरह चिपचिपी थी। इसने पेप्सी को मजीद पीने की बजाय इसे गिलास में उल्टेलना शुरू कर दिया। जब इसने पेप्सी गिलास में डाली तो इसके अंदर किसी चीज के पीसेस मौजूद थे। इसने फौरन एफडीए को इन्फॉर्म कर दिया और जब इस ड्रिंक को लैब में टेस्ट किया गया तो पता चला कि इस पेप्सी में मरा हुआ फ्रॉग मौजूद था। वेल, ये फ्रॉग इस पेप्सी में आया कैसे, ये बात तो पता नहीं, लेकिन ये स्टोरी वाकई में बहुत क्रीपी थी। दोस्तों, नगेट्स बच्चों के सबसे फेवरेट फूड आइटम्स में से एक है। वैसे तो तकरीबन हर फूड ब्रांड ही नगेट्स को सेल करता है, लेकिन एक बार एक फैमिली ने जब मैकडोनल्ड से चिकन नगेट्स बाय किए तो इनके साथ एक ऐसा हादसा पेश आया जिसने इनके होश उड़ा दिए। वेल, एक मदर ने कुछ अर्सा पहले मैकडोनल्ड से नगेट्स खरीदे, लेकिन जब ये अपने बच्चों के लिए नगेट्स को निकाल रही थी तो इसने देखा कि एक नगेट की शेप बहुत ही अनयूजुअल थी। जब इसने गौर से देखा तो वो नगेट नहीं बल्कि मुर्गी का पूरा का पूरा सर था, जिसे बाकायदा पूरे इंग्रेडिएंट्स लगाकर फ्राई भी किया गया था। इसे देखकर वो बच्चे शदीद डर गए और इन्होंने नगेट्स खाने से इनकार कर दिया। वेल, इस हादसे के बाद इस लेडी ने क्या किया ये बात तो पता नहीं, लेकिन वो बच्चे अब शायद जिंदगी में कभी भी दोबारा नगेट्स नहीं खाएंगे। दोस्तों, आप सबने कभी ना कभी बीफ बर्गर जरूर खाया होगा, लेकिन अब जिस इंसिडेंट के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं इसे सुनने के बाद तो आप शायद जिंदगी में कभी भी बीफ बर्गर नहीं खाएंगे। एक दफा कनाडा में रहने वाली एक फैमिली ने अपने बेटे को आरबीस बीफ बर्गर का बर्गर खरीद कर दिया।
जब वो बच्चा बर्गर खा रहा था तो इसे बर्गर का टेस्ट थोड़ा डिफरेंट लगा। इसे अंदर रबड़ जैसी कोई मोटी चीज फील हो रही थी। जब इसने अपने पेरेंट्स को बताया और इन्होंने बर्गर खोलकर देखा तो अंदर एक कटी हुई ह्यूमन फिंगर मौजूद थी। इसे देखकर ये बच्चा और इसके पेरेंट्स दोनों ही खौफजदा हो गए। बहरहाल इन्होंने फौरन मैनेजमेंट को बुलवा लिया। जब इस पूरे वाक़े की इन्वेस्टिगेशन की गई तो पता चला कि बर्गर मीट तैयार करते वक्त एक वर्कर की उंगली कट गई थी और ये कटी हुई फिंगर मीट में ही मिक्सअप हो गई थी। इस वर्कर ने जॉब जाने के डर से कंपनी को ये बात बताई ही नहीं थी और ये उंगली इस पूरे बीफ मीट में मिक्स हो गई। एनीवे जो भी हो, ये दुनिया के सबसे टेरिफाइंग फूड इंसिडेंट्स में से एक था। दोस्तों केएफसी दुनिया के सबसे फेमस ब्रांड्स में से एक है और इन जैसा चिकन दुनिया में और कोई भी फ्राई नहीं कर सकता। लेकिन क्या हो अगर केएफसी वाले चिकन की बजाय किसी और मखलूक को फ्राई कर दें। ये जो इंसिडेंट आप देख रहे हैं इसमें एक शख्स केएफसी से फ्राई चिकन लेकर आया था, लेकिन जब इसने इसे खाने के लिए प्लेट में डाला तो इसका एक पीस बहुत ही अनयूजुअल था। ये किसी भी एंगल से चिकन का पीस नहीं लग रहा था। वेल, जब इस शख्स ने पीस को ओपन किया तो इसके अंदर पूरा का पूरा फ्राइड चूहा मौजूद था। आप बिलीव नहीं करेंगे कि इस चूहे को पूरे इंग्रेडिएंट लगाकर बाकायदा फ्राई किया गया था। वेल, ये चूहा केएफसी के चिकन में कहां से आया ये बात तो पता नहीं, लेकिन जस्ट इमेजिन कि इस बंदे का क्या हाल हुआ होगा। ये रियली अनबिलीवेबल है। दोस्तों बर्गर एक ऐसा फूड आइटम है जिसे हम में से मोस्टली लोग डेली बेसिस पर खाते हैं। नॉर्मली तो बर्गर के अंदर पैटीज, केचप, मायोनीज और सलाद वगैरह होता है, लेकिन क्या हो अगर आप बर्गर खा रहे हो और आपके बर्गर में से इंजेक्शन की पिन निकल आए। वेल 2001 में कैलिफोर्निया की रहने वाली एक लेडी ने बर्गर किंग से एक बर्गर खरीदा था। इसे बहुत ज्यादा भूख लगी थी, सो इसने पहले ही बार में बड़ा सा बाइट लेकर बर्गर खाने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही इसने निवाला खाना स्टार्ट किया तो इसे ऐसा फील हुआ जैसे किसी शार्प चीज ने इसका मुंह और जबान काट दिए हैं। इसने फौरन मुंह से बाइट निकाल दिया और जब देखा तो इसके अंदर इंजेक्शन की नीडल मौजूद थी। सोचने की बात यह है कि बर्गर के अंदर इंजेक्शन कैसे आ सकता है। जस्ट इमेजिन किस लेडी का ये सुरंज देकर क्या हाल हुआ होगा। वेल इसने बर्गर किंग वालों का क्या हाल किया होगा ये तो पता नहीं, लेकिन इससे बुरा फूड एक्सपीरियंस दुनिया में और कोई नहीं हो सकता। दोस्तों डोनट्स बच्चों की सबसे फेवरेट डिजर्ट्स में से एक हैं। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा बच्चा होगा जिसे डोनट पसंद ना हो, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद शायद कोई भी पेरेंट अपने बच्चों को डोनट दिलाने से पहले 10 बार सोचेंगे। ये जो इमेज आप देख रहे हैं इसे ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले एक फादर ने शेयर किया था। इसने अपने बच्चों को क्रिस्पी क्रीम्स में से डोनट्स लेकर दिए थे, लेकिन जैसे ही इसके बच्चे ने डोनट खाने के लिए इसके दो पीसेस किए तो इनके अंदर एक पूरा सिगरेट मौजूद था। इससे भी शॉकिंग बात यह है कि वो सिगरेट नया नहीं बल्कि जला हुआ यूज सिगरेट था। ऐसा लगता था जैसे किसी ने आधा सिगरेट पीकर इसे डोनट के अंदर फेंक दिया हो। मे बी ये किसी वर्कर का लेफ्ट ओवर सिगरेट हो। हालांकि बेकरी के अंदर किसी भी सूरत स्मोकिंग की इजाजत नहीं होती, लेकिन बहरहाल जो भी हो ये इंसिडेंट रियली बहुत शॉकिंग था।
दोस्तों, अगर बनानास की बात की जाए तो ये एक बहुत ही हेल्दी फ्रूट है, लेकिन क्या हो अगर आप खाने के लिए केले लेकर आएं और इसके अंदर एक जिंदा क्रीचर मौजूद हो। वेल, अमेरिका में रहने वाले एक शख्स के साथ कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। जब ये शख्स मार्केट से फ्रेश बनानास लेकर आया तो इसने देखा कि केले के अंदर कोई जिंदा चीज हरकत कर रही थी। जब इसने गौर से देखा तो वो एक खतरनाक मकड़ी थी। असल में ये ब्राजीलियन स्पाइडर था जो बेहद खतरनाक होता है। हैरानगी की बात यह है कि स्पाइडर केले के अंदर मौजूद था और, और फिर वो छिलके को काट कर बाहर आ गया। लकीली अभी ये केले पैकेट के अंदर ही मौजूद थे और इस शख्स ने इस स्पाइडर को देख लिया था। इवन ये मकड़ी इतनी खतरनाक होती है कि अगर ये किसी को काट ले तो वो शख्स हफ्तों तक रिकवर नहीं होता। बहरहाल जो भी हो, ये इंसिडेंट सच में बहुत क्रीपी था। दोस्तों, पिज़्ज़ा हट एक बहुत ही फेमस ब्रांड है और इनका पिज़्ज़ा पूरी दुनिया में मशहूर है, लेकिन क्या आपने कभी किसी पिज़्ज़ा के अंदर से सनी प्लास निकलते हुए देखा है? वेल, ये जो शख्स आप देख रहे हैं इसका नाम केन है और इसने पिज़्ज़ा हट से सुप्रीम पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था। जब ये और इसकी वाइफ पिज़्ज़े को खा रहे थे तो जैसे ही केन ने बॉक्स में से पिज़्ज़े का एक और स्लाइस निकाला तो इसकी डो के साथ कोई अजीबोगरीब ब्लू कलर की चीज चिपकी हुई थी। केन ने जब गौर से देखा तो वो एक सनी प्लास था। वेल, इसे देखने के बाद केन ने फौरन पिज़्ज़ा हट मैनेजमेंट में कंप्लेन कर दी। जब तहकीक की गई तो पता चला कि डो बनाने के दौरान एक वर्कर की बैंडेज उतरकर पिज़्ज़ा के साथ चिपक गई थी। लेकिन जस्ट इमेजिन कि ये देखने के बाद केन का क्या हाल हुआ होगा, क्योंकि वो इस ला इल्मी में काफी सारा पिज़्ज़ा खा चुका था। ये रियली बहुत डिस्गस्टिंग है।